अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
अच्छी आदतों को छोड़ते हुए हम जरा भी नहीं कतराते हैं। जैसे हमने शारीरिक दूरी बनाने की आदत को छोड़ दिया, बिना MASK पहने हम सड़कों पर निकलने लगे। क्या ऐसा करना चाहिए? नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क। मेरा नाम अनुराग गुप्ता है। सबसे पहले हम आपको महाराष्ट्र के नागपुर का एक वीडियो दिखाना चाहते हैं, जहां आज के वीकेंड लॉकडाउन लगाया गया है और नागपुर प्रशासन ने लोगों से अपील की है कि वह अपने घर से बाहर नहीं निकले। वीडियो देखिए। हमारी आदतों की वजह से आज साल 2021 के सबसे ज्यादा कोरोना संक्रमण के आंकड़े दर्ज किए गए हैं। आपको जानकारी दे दें कि कोरोना संक्रमण के 24,822 नए मामले सामने आए। यह एक दिन में इस साल मरीजों की सर्वाधिक संख्या है। इसके साथ ही देश में अब तक कोरोना से संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर एक करोड़ तेरह लाख तैंतीस हजार सात सौ अट्ठाईस हो गई है। इतना ही नहीं, नए मामलों की संख्या गत 83 दिन में सबसे अधिक है। इससे पहले 20 दिसंबर को 26,624 लोग संक्रमित हुए थे। लेकिन जब हम अकेले महाराष्ट्र की बात करते हैं तो वहां पर 15,817 नए मामले दर्ज किए गए थे, जबकि बीमारी के कारण 56 मरीजों की मौत हुई है। प्रदेश सरकार भी कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर चिंतित है, तभी तो नागपुर, अकोला के बाद पुणे में भी सख्त कर्फ्यू लगाया गया है, जबकि औरंगाबाद में वीकेंड में पूरा तरह से लॉकडाउन लगाया गया है। इसके दृश्य भी सामने आए हैं। स्थानीय प्रशासन ने सख्ती से इस लॉकडाउन का पालन करने के आदेश जारी किए हैं। इतना ही नहीं, महाराष्ट्र के मामलों पर नीति आयोग ने भी चिंता व्यक्त की है।
We are very worried about Maharashtra. Across several districts of Maharashtra, you saw their names. And, uh, as we came in, we learned that there is a strict lockdown being imposed in Nagpur in particular. So we are reaching a situation where those approaches are being brought back. It's a very serious matter. It has two lessons for us. One, don't take the virus for granted.
It can, <clears throat> it can come up unexpectedly. It can come up when its own dynamics, part of which we don't know, favor the virus. And it also tells us that if we have to remain, with, remain free of this virus with time, it is very important that all our armamentarium, COVID-appropriate behavior, containment strategy, readiness for the, from the health system point of view, our facilities, and so on and so forth, as well as vaccination today, has to be brought into facing this pandemic and the virus in full blast.
कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए DGCA ने सख्त आदेश जारी किए हैं। DGCA ने ताजा गाइडलाइंस में कहा कि विमानन कंपनियां फ्लाइट में MASK के इस्तेमाल का सख्ती से पालन कराएं। इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति या कोई यात्री MASK नहीं पहनता है तो उस यात्री को विमान से उतार दिया जाए। आपको बता दें कि विमान में MASK नहीं पहनने और शारीरिक दूरी जैसे नियमों का पालन नहीं करने पर यात्री को नो फ्लाई लिस्ट कैटेगरी में डाला जा सकता है, जिसका मतलब है कि 3 माह से लेकर 2 साल तक या इससे अधिक समय तक वह यात्री विमान यात्रा नहीं कर सकेगा। देश में पिछले 83 दिनों में कोरोना वायरस के सर्वाधिक मामले सामने आने के साथ भले ही हिंदुस्तान में कोरोना वायरस की नई लहर आने की आशंका पैदा हुई हो, लेकिन वैज्ञानिकों का कहना है कि अधिक से अधिक संख्या में लोगों का टीकाकरण कर और कोरोना गाइडलाइंस का पालन कर इस पर काबू पाया जा सकता है। आपको बता दें कि वैज्ञानिक मंथन कर रहे हैं कि मामले में क्यों और किस तरह से बढ़ोतरी हुई है, लेकिन वे इस बात पर सहमत हैं कि कोरोना प्रोटोकॉल का पालन कर और टीकाकरण अभियान में तेजी लाकर संक्रमण के प्रसार पर रोक लगाई जा सकती है। CSIR इंस्टीट्यूट के निदेशक अनुराग अग्रवाल ने जानकारी दी है कि उनके संस्थान के वैज्ञानिक यह समझने का प्रयास कर रहे हैं कि क्या वायरस के ज्यादा संक्रामक प्रकार के कारण मामले बढ़ रहे हैं या लोगों द्वारा एहतियात नहीं बरतने की वजह से।